हेलो वीवर्स, मैं हूं नबीला इलाही और आप देख रहे हैं TA Tech Solutions. जी तो वीवर्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप अपने फ़ोन के Dialer में किस तरह से अपना फ़ोटो लगा सकते हैं, यानी कि आप अपने फ़ोन किसी भी मोबाइल में Dialer पर कॉन्टैक्ट पर किस तरह से फ़ोटो को लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपने क्या करना है, अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र में चले जाना है। फॉर एग्जांपल मैं क्रोम ब्राउज़र में चली जाती हूँ। यहाँ पर मैंने राइट डाउन करना है वे स्ट्रीट, इसको सर्च करना है। तो जैसे ही हम इसको सर्च करते हैं तो सबसे पहली वेबसाइट जो इसको आपने ओपन कर लेना है। इसको ओपन जब हम करते हैं तो यहाँ पर देखें इस तरह से कुछ पेज आपके सामने ओपन होता है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर सिंपली सर्च करना है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट को सर्च करना है। तो इसको हम सर्च करेंगे जब, तो इस तरह से कुछ पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा। अब ये जो सबसे फर्स्ट में है फ़ोन डायलर कॉन्टैक्ट लिस्ट, इसको आपने क्या कर देना है, ओके कर देना है। जब हम इसको ओके करते हैं तो देखिए इस तरह से कुछ पेज हमारे सामने आता है। अब इसको आपने स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे की तरफ आपको लिखा हुआ नज़र आएगा डाउनलोड, आपने इसे डाउनलोड कर लेना है। जब आप लोग इसे डाउनलोड करेंगे तो इस तरह से यहाँ आपके सामने एक ऐप आ जाएगी, इसको आपने क्या कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। इसको इंस्टॉल करने, करने के बाद फिर आपने क्या करना है, फ़ोटो को अप्लाई करना है। देखिए थोड़ा सा टाइम लेगी, सिक्स एम बी की आपके पास ये ऐप है। ये देखिए अभी हमारे पास इंस्टॉल हो चुकी है, तो थोड़ा सा बस हमें वेट करना पड़ रहा है। जैसे ही ये हमारे पास इंस्टॉल होती है तो उसके बाद फिर हम फ़ोटो को अप्लाई कर सकेंगे अपने फ़ोन के Dialer में। ये देखिए हमारे पास ओपन हो चुकी है, तो सॉरी ये इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम इसको ओपन करते हैं। तो ओपन करने के बाद देखें कुछ परमिशंस हैं जो ये अलाउ करेगा, तो वो आपने इसे दे देनी है। गो टू सेटिंग में जाना है। अच्छा जी, कस्टम बैकग्राउंड है यार, इस पे जाना है। उसके बाद आपने इसे ऐसे दो तीन दफ़ा क्लिक कर देना है स्क्रीन को। अच्छा जी, उसके बाद आपने इसे क्या करना है, परमिशंस को ओके करना है। यहाँ पर ये जो भी परमिशन मांगता है उन सबको आपने क्या करते जाना है, अलाउ करते जाना है। अच्छा जी, अलाउ करते जाना है। उसके बाद इस ऑप्शन पे जाकर आपने इसे कॉल फ़ोन पे कर देना है, सेट एज डिफ़ॉल्ट करना है। उसके बाद अब आपने क्या करना है, बैक पे आना है। इस तरह से कुछ आपके सामने आइकन शो होगा एड्स लोडिंग में, इसको आपने रिमूव कर देना है। अब यहाँ पर आपने जाना है Dialer में, कस्टम बैकग्राउंड हेयर, इसको आपने क्लिक करना है।
बैकग्राउंड, इस ऑप्शन को क्लिक करने के बाद आपने बैकग्राउंड पे जाना है। यहाँ से देखें यूज़ इमेज एज बैकग्राउंड, तो यहाँ से आपने क्या करना है, इमेज कोई भी ले लेनी है, पिक इमेज, यहाँ से पिक इमेज को आपने क्या करना है, पिक कर लें, अलाउ करना है। अब आपकी जो गैलरी है वो ओपन हो जाएगी, वहाँ से आप कोई भी फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ से इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेती हूँ, इसको जितना एडजस्ट करना चाहूँ वो कर सकती हूँ। अप्लाई करना है, अप्लाई करना है। उसके बाद फिर देखें आपका जो फ़ोन डायलर है उसमें ये अप्लाई हो चुका है। अब आपने आ जाना है बैक पे। हाँ जी, बैक पे जब हम आते हैं तो अब हमारे सामने देखें ये कॉल फ़ोन्स में ये हमारे पास क्या है, बैकग्राउंड लग चुका है। अब देखें इस तरह से आप लोग बैकग्राउंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखें डायलर में भी ये आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट है, ये आपकी हिस्ट्री है और यहाँ से आप लोग डायल कर सकते हैं। जी तो व्यूअर्स, इस तरह से आप अपने फ़ोन के डायलर में फ़ोटो को अप्लाई कर सकते हैं। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।